रूफ्टॉप नेशनल प्रोग्राम जैसे आपने बताया बहुत ही महत्मून कारेक्रम है, सर इनके लाभारतियों के लिए डारेक्ट पेमेंट अफ सब्सिडी और बाकिया देने के लिए, सर मैनारी ने सर एक नेशनल रूफटॉप पोर्टल तैयार किया है, मैं सर आप से सर इनिविदन करना चाहूँगा, सर क्रपया इस नेशनल रूफटॉप पोर्टल का सुबार हम सर रिमोट के बटन दबारने की करके करने करपा करेंगे। सर इस पोर्टल पर हमने लगू फिल्म तयार किया है, हम आपके सामने उसको प्रस्तूत करना चाहेंगे। आपकेंद्र मोदी जी के नित्रित्व में इस लक्ष को 9 साल पहले ही सन 2021 में हासिल कर लिया गया है। और रिन्यूबल एनरजी के मामले में भारत, दुनिया के शीर्ष चार देशों में शामिल हो गया है। आज, जब रिन्यूबल एनरजी की तरफ ट्रांजेशन को लेकर दुनिया में चर्चा होती है, तो भारत को मॉडल की रूप में देखा जाता है। जन भागिदारी और सामोहिक प्रयासों से हम सब उर्जा आत्म निर्भरता सुनिश्चित करने और भारत को उर्जा निर्यातक बनाने में सफल हो रहे हैं। सौर उर्जा, 21 सदी की उर्जा जरूरतों का एक बड़ा माध्यम बन कर उभरा है। प्रधान मंत्री जी के फ्यूचरिस्टिक विजिन के साथ भारत ने गत आठ वर्षों में दुनिया को सौर उर्जा के जरिये जोड़ने में अग्रणी धूमिका निभाई है। International Solar Alliance, One Sun, One World, One Grid जैसे कदम के पीछे यही भाबना है। बिजली सब तक पहुचे, परियाप्त मात्रा में पहुचे और हमारा वातावरण भी शुद्ध बना रही। इस दिशा में सरकार निरंतर काम कर रही है। सौर उर्जा को लेकर यही सोच है जहां उर्जा को जन भागितारी से जोड़ने पर फोकस है। आज भारत में सौर उर्जा ने सामान्य ग्राह को उत्पादक भी बना दिया है। घर, दफ्तर या कार खाने की छट हो या कही पर भी थोड़ा स्पेस हो, इसमें रूफटॉप सोलर लगा कर बिजली पैदा की जा सकती है। घरों की छट पर रूफटॉप सोलर लगाने के लिए भारत सरकार मदद कर रही है। सरकार 3 किलोवाट तक के रूफटॉप सोलर पर 40 प्रतिशत और 3 से 10 किलोवाट के रूफटॉप सोलर पर 20 प्रतिशत की वित्यस सहायता देती है। अम तक करीब 4 लाख घरों की छटों पर Rooftop Solar लगाया जा चुका है। इसको और आसान बनाने के लिए अब एक national portal www.solarrooftop.gov.in तयार किया गया है। पोर्टल पर applicant को अपनी पसंद का vendor, solar panel और inverter चुनने का विकल्प मिलता है। आवेदन से लेकर सबसिडी देने तक portal पर लगातार status update मिलता रहता है। पोर्टल पर आवेदन बेहदासान है। applicant को portal पर register करना है और phone व ए-mail के माध्यम से अपना account अक्तिवेट करना है। Rooftop Solar का आवेदन करते ही email पर confirmation mail आएगा। वितरण company द्वारा आवेदन का technical approval हो जाने पर इसी भी पंजिकरित vendor से Rooftop Solar लगवाया जा सकता है। Rooftop Solar लगाने के बाद कुछ जरूरी जानकारी portal पर भरनी है और net meter लगवाना है। इसके बाद अपना bank account डीटेल portal पर देना है और 30 दिनों के अंदर bank खाते में subsidy मिल जाएगी। अगले 5 सालों तक Rooftop Solar के रखखाव की जिम्मेदारी vendor की होगी। Portal पर शिकायद दर्ज करने की भी सोविधा है। यानी National Portal Rooftop Solar स्कीम का लाभ जन जन तक ले जाने में निभाएगा एहम भूमिका।